UTTAR PRADESH के उप मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री बृजेश पाठक निर्माण भवन पहुँचे हैं और स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया से उन्होंने बातचीत की है, मुलाकात की है। ब्रजेश जी, आज आपने स्वास्थ्य मंत्री से बात की है, क्या मुद्दा था, किस तरह को, किस तरह से अहम मुद्दा था,
देखिए, UTTAR PRADESH की स्वास्थ्य सेवाओं को कैसे हम और उच्च कोटि का बना सकते हैं, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मांडविया साहब से हमारी भेंट हुई है और विस्तृत चर्चा हुई है।
किस तरह की मांग आप, आपने की है कोविड के तहत?
मांग से देखिए, सारा कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट लगातार मदद कर रही है और हम सब मिलकर के UTTAR PRADESH को एक स्वास्थ्य के मामले में नंबर एक का राज्य बनाएँगे।
कोविड कोविड को लेकर तमाम जो केसेस हैं लगातार बढ़ रहा है,
देखिए, कोविड के कोविड के मामले में UTTAR PRADESH सरकार पूरी तरह से सतर्क है। एनसीआर में अधिक केसेज आ रहे हैं, लखनऊ में भी कुछ मामले आए हैं। जहां भी केसेज आए हैं उनको लगातार हम जांच का दायरा बढ़ा रहे हैं। जो जो लोग उन बच्चों के या उन परिवारों के संपर्क में आए हैं उनकी जांच कर रहे हैं और उनको दवाइयाँ उपलब्ध करा रहे हैं। यदि आवश्यकता महसूस हुई तो उनको हम एडमिट भी करेंगे, लेकिन अभी ऐसी स्थिति नहीं है, एकदम चिंता की बात नहीं है। शत प्रतिशत वैक्सीनेशन डबल डोज यूपी में हो चुका है। जिनको एहतियातन डोज अतिरिक्त चाहिए, जो साठ वर्ष से अधिक उम्र के हैं, जो बीमार हैं, उनके लिए भी इंतजाम किया गया है। और बच्चों के वैक्सीनेशन के लिए हम लोग युद्ध स्तर पर जुटे हैं। सभी स्कूल्स को हमने कहा है, जो बच्चे अनुमन्य हैं और मुख्य चिकित्सा अधिकारी और डीआईओएस मिलकर के सभी स्कूल में कैंप लगा करके तत्काल उन बच्चों को वैक्सीन दें जो अनुमन्य हो चुके हैं।
क्या स्कूल भी बंद होंगे कोविड के चलते?
नहीं, अभी अभी ऐसा कोई बात नहीं है, आप एकदम चिंता न करें। ये पैनिक क्रिएट नहीं करना है। हम सबको मिलकर के UTTAR PRADESH में कोरोना को कंट्रोल करना है और हराना है और हमारी पूरी तैयारी हर स्तर पर है, कोई दिक्कत की बात नहीं।
ब्रजेश जी, एक सवाल है, एक वायरल चैट हो रहा है हमारे चैनल पर भी,
आपने आपने जो देखा है मेरी जानकारी में आया है और हम किसी को छोड़ेंगे नहीं, हम कड़ी कार्रवाई करने वाले हैं, बिल्कुल बख्शेंगे नहीं।
लोहिया संस्थान के एक डॉक्टर।
जो भी दोषी पाया जाएगा उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करेंगे।
ब्रजेश जी, अस्पतालों की स्थिति बहुत दयनीय है UTTAR PRADESH, आप चूंकि
देखिए, मेरी बात मैं स्पष्ट कर दूं आपको, हमारी नज़र सब पर है। हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, आदरणीय मुख्यमंत्री योगी जी, जो जनता के लिए, मरीजों के लिए व्यवस्थाएं दे रहे हैं, दवाइयां उपलब्ध करा रहे हैं, उनको अस्पताल में व्यवस्थित कैसे रखा जाए, जो संसाधन उपलब्ध करा रहे हैं, उनको डाउन द लाइन नीचे पहुंचाना मेरी जिम्मेदारी है। हम उसके लिए सतत काम कर रहे हैं और कहीं कोई चिंता की बात नहीं है।
ये थे प्रदेश के उप मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री बृजेश पाठक, जिन्होंने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया से बात की है राज्य को लेकर कि राज्य में किस तरह की स्वास्थ्य सुविधाएं होनी चाहिए। कैमरामैन रोहित के साथ पुष्कल, भारत समाचार, दिल्ली।